जहिन साथियों आप सबको नमस्कार मैं अलकालांबा दिली से सभी साथियों का धन्यवाद और मैं सभी के जो मैसेज है वो पढ़ रही हूं और लाइफ खतम होने के बाद जुरूर एक एक का मैसेज पढ़ती हूं और कोशिश करती हूं कि कुछ के जो मुझे लगते हैं जवाब देने लायक है उनको मैं जवाब देती हूं आप सभी का धन्यवाद ज्यादा समय नहीं लूँगी क्योंकि सोने का समय हो गया पांच खबरे आई, पांच खबरों में तीन तो अभी लेटस्ट हैं, जिस पे मैं अभी चर्चा करूँगी, ज्यादा लंबी नहीं सिर्फ दस मिनट में, आपको मालूम होगा पहलू खान, अलवर, राजस्थान, मीजेबी की सरकार थी, उस समय भीड नहीं कट्ठा होकर उस तरीके से उसादमी को पीटा गया, छोड़िए, दूसरा, तबरेज अनसारी, युवा नोजवा लड़का ज्यारखंड में, सबने वीडियो देखा होगा कि उसे पेड से बांथ कर, पीट पीट कर माल डाला गया, भीड से, वो भी वीडियो आप सबने हमने देखा, लेकिन हाँ, उसको लिए भी आया है कि उनके सभी अपराधियों को जो एक्यूस थे, उनको पहलु खान की तरह बेल मिल गई है, और पहलु खान के आरोपियों की तरह तबरेज अनसारी के भी आरोपियों को पूरी बेल मिल गई है, और ये साबित हुआ है कि तरवेज जो है, वो जो आप देख रहे थे ना बीड में इकटा करके इसको मार रहे हैं, वो तो उससे खेल रहे थे, उसको गुदगुदी कर रहे थे, लेकिन उसको Heart Attack हुआ और ये आया कि उसकी जो है हत्यानीवी वो यूआ लड़का भी Heart Attack से मर गया है तो उसमें भी सबको रिहा कर दिया गया अब तीसरा मामला वो हिंदू मुस्लिम वर्सिस था लेकिन यहां नहीं है यहां अब आज एक खबर मिलती है उत्तरपरदीश के इंस्पेक्टर सुबोध सेंग या थे या भूल गए इंस्पेक्टर सुबोध सेंग ड्यूटी पे थे वर्दी में थे भीड आती है भीड का नित्यत्व कोन कर रहा था सबको मालूम है बजरंग दल का निता युगेश राज अपने साथ आथ गुंडों के साथ उस भीड का नित्यत्व कर रहा था और इंस्पेक्टर सुबोध सिंग को की हत्या हो चाती है उसके बाद क्या पुलीस वाले ही अपने ही इनस्पेक्टर की हत्या के सबूत इकत्या करने की बजाए उसे नस्ट कर दिया और उसे हुआ ये पिछले महीने बजरंग दल के साथ आरोपी बेल मिलकर रिहा हो गया और आज योगेश राज बजरंग दल का नेता जो नित्यत्व कर रहा था जि भी आज रिहा हो गया है सबूत नहीं है और मुझे पक्की यकीन है कि पहलू खान की तरह और तब रेजन सारी की तरह इंस्पेक्टर सुभोज संग की भी हत्या नहीं हुई है उसका भी हाट अटेक हुआ होगा आ जाएगा आज रोने केल नहीं हुआ हाट अटेक निकाल देगे चिंदा मत करिएगा इनका बचना जरूरी है सरकार है सत्ता है केंद्र से लेकर उत्तर परदेश तक इनकी सरकार है भाई नहीं बचाएंगे तो लानत ऐसी सरकार को दल छोड़नी देगा इन्हें इसलिए बचाईए क्योंकि यही तो वोट मांगेंगे आपके लिए आने वाले उत्तरपरदेश और दूसरे राज्यों के चुनावों में इसलिए इन्हें बचा कर रखिए बाकि इंसानियत की हत्या होती है हो ने दीजिए एक और मामला है उनाव की पीडिता All India Medical Institute में पीता मार डाला चाचा जील में है माँ वकील उसका ट्रक से एकसिडन्ट होता है कम से कम देड़ महीने से उसका वकील और उनाव की पीडिता एम्स All India Medical Institute में थी आज उसके चुटी होगी लेकिन वो यहां से दिल्ली से उत्तरपरदेश नहीं जाना चाहती उसे एम्स के ही डेस्ट हाउस में रखा गया क्योंकि उसे लगता है कि उसकी हत्या करवा दी जाए कि उसमें हम सब की दुआउं से भगवान की वज़ा से वो बच गई लेकिन आगे उसको लगता है नहीं बच पाएगी क्योंकि कुलदीप सिंग सैंगर अभी जिन्दा है प्रधान मंत्री मोदी जी का दावा था कि भारत देश में जब से उनकी सरकार आई है पेटी बच आ कि नारे किता है साथ दिन में आरपरादियों बलातकारियों को फासी होती है लेकिन ये तो कुलदीप सिंग सैंगर है बलातकारी होगा लेकिन उससे पहले भाजपा का विधायक भी तो है ऐसे कैसे फासी हो जाएगी साथ दिन में एक साल बात तो F.I.R. हुई उसके लोगोने वोट दिया है जील में मिलने गए तो कुलदीप सिंग सैंगर को धन्यवाद करने गए तो बलातकार की अरोपी अपने विधायक कुलदीप सिंग सैंगर का उन्नाव के साक्षी महराज काईएगा कुछ मत भगवाधारन करते हैं श्राब दे सकते हैं आपको इसलि अच्पा की सरकार में अटल जी के समय में केंद्रिय मंत्री रहे हैं वो श्राब देकर आपको भस्म कर सकते हैं मैं आपको बता रही है मैं नहीं साद्वी प्रग्या था कुर ने बार बताया कि काला जादू होता है जिससे वो एक-एक उनके नेताओं की जो है वो हत्या रहे हैं उनको मारा जा रहा है इंसे श्राब दे सकते हैं काले जादू में यकीन रखते हैं अब चिनमयान भगवादारी है कुछ मत कहिए का वो आपिस कह रहे हैं 23 साल की कानून की पढ़ाई कर रही बेटी ने कहा कि मेरा लगातार भाजपा कही लेता पूर्फ केंद्रिय मंत्री बलातकार कर रहा है लगातार लगातार कहा जाता है बेटियों को स्कूल में भी बच्चियां जाती है तो हम बच्चियों को बताते हैं गुड टच बेट तच क्या है ताकि हमारी मासूम बच्चियां जो यो 5-6 साल की हैं स्कूल में कदम रखते हैं, उन्हें पता लग सके कि कौन उनको किस भावना से टच कर रहा है, तो हम 5-6 साल की बच्ची को भी गुड और बेट टच बताते हैं, जब तक नहीं पताया था, तब तक शायद उन बच्चीयों को भी मासूम बच्चीयों को इस घ हिंदु धर्म को बदनाम कर रहे हैं, जो अपने आपको सच्चा हिंदु कहते हैं न, सच्चा हिंदु हैं आप, तो थूकिये इनके मूँ पर, ये भगवा धारन करके हमारे धर्म को भगवा को बदनाम कर रहे हैं, अगर आप सच्चे भागता हैं, हम सच्चे भागता हैं, आप सच्चे भागता हैं तो थुकिए इनके मूँ पर कि आप भगवा धारन करके हिंदू कहकर चिनमयानंद किसका बलातकार करता है एक हिंदू बेटी का उल्दीप सिंग सायंगर भाजपा का विधाय किसका बलातकार करता है एक हिंदू बेटी का थुकिए इनके मूँ पर अगर सिच्छ हिंदू हैं सच में अगर बेटियों का कर आप पत्थर की मूर्तियों में नवरात्री आ रही है हर घर में दुर्गा पूजा, काली पूजा, सरस्वती पूजा, सत्रा की इस्त्री के जो रूप है मूर्ति में पूजा किया जाएगा, लेकिन मूर्ति के बार हक अधिकार मांगेंगे तो या तो मया सीता की तरह आपको अगनी परिक्षा से गुजारा जाएगा उसमें जल कर खाक हो जाएं तो हो जाएं, बच जाएं तो आपकी किस्मत वरना दुरुपती की तरह चीरहरन होगा, जिस तरह से चिनमया नंद केस में कानून की जो हमारी चात्रा है, उन्हें जील बेज दिया गया वाह, क्या कहने, पहली बार है कि हिंदुस्तान में एक बच्ची के साथ, बेटी के साथ हमारी बलातकार होता है, वो सबूत देती है, उपर से उसी के उपर केस डाल कर, उसी को फसा कर, पूरी तरह से किन्याय मांगोगी, सबूत दिखाओगी, चलो, S.I.T. ने उसे ही न्यायक खिरासत में भेज दिया, उसे बेल नहीं मिली, वो बेटी जील में सो दूसरी बेटियों के लिए, भाईयों के लिए कहोंगी, पिता के लिए कहोंगी, अगर आपकी बेहन भगवान ना करे, आपकी बेटी भगवान ना करे, कुछ भी हो, बेटियों को कहिए, सबूत मत इकठे करिए, क्योंकि इन सबूतों को, कि आधार पर आपको फसाया ज आपका एक बार बलातकार होगा, दो बार होगा, तीन बार होगा, लेकिन जब आप अदालत जाएंगी, तो द्रोपती की तरहां उस अदालत में आपकी बेटी, आपकी बहन का चीरहरन किया जाएगा, वो बलातकार उसने एक बार किया होगा, दो बार किया होगा, लेकिन न्य दिन में फासी चड़ते हैं ऐसा मुझे तो होते हुए दिख नहीं रहा है तो उस बेटी को कह दीजिए सबूत मत इकत्थे करें खामोश हो जाए लाल के लिए से बेटी बचाओ का नारा भाई कोई मजाग थोड़ी ना है बेटीयों का ठेका लिया है प्रधान मंत्री ने जि क्या मतलब आप लोग उसको घंबीरता से ले तो आपकी गल्ती है पांच साल पहने नहीं नारा था बहुत बड़े-बड़े ओडिंग लगे थे बहुत हुआ नारी परवार अब की बार मोधी सरकार सब्सकार आगे फैसे फिर क्या हुआ हुआ दुआरा सरकार आ गे बलातक का दर हत्या होने का डर उन आपकी पीड़िता को है चीर हरन चिनमयानंद बेटी वाले केस में हो रहा है तो बस मैं आप जादा नहीं दस मिनट आपके लेने थे अब जाए सोगे नेंद आ तो अगर घर में बेटी है, अगर घर में बहन है, तो शायद इन सब मामलों में कि इस देश में अब न्याय नहीं है, बेटी बचाओ, लेकिन बेटी का बलातकारी भाजपा का बड़ा नेता है, उसकी अगर सरकार राज्य और केंद्र में है, तो बेटी से पहले बलातकार के आरोप में अपने नेताओं को बचाओ, ये नारा नहीं दिया, पर ये पीछे का है नारा, आगे तो ये ये पेटी बचाओ, पीछे का है भाजपा के बंद कमरों में, अगर बलातकार का आरोपी भाजपा का नेता, तो पहले उसे बचाओ, शायद हम नेता इंतजार में हैं जनता सड़को उपर आए, जनता इंतजार में हैं नेता पहल करें और मुझे लगता है कि इस सत्ता इस राज में चार रास्ते छोड़ दिये हैं, नमबर एक रास्ता, राजनीती छोड़ दीजिए और घर बैट जाएए, नमबर दो रास्ता, भाजपा की सदस्ता लेकर भाजपा में शामिल हो जाएए राजनीती नहीं छोड़नी भाजपा में शामिल नहीं हो न तो खामोश हो जाएगा यह जितने भी बलातकारी हैं वो भाजपा के नेता उनकी सरकार है इनके खिलाफ आवाज उठाई तो उन्नाव की पीड़ता वाल तो खामोश हो जाएं चोथा रास्ता था कि खामोश नहीं हो रहे राजिती नहीं चोड़ेंगे बात्मा में शामिल नहीं होंगे तो जेल जाने के लिए तयार रहें किसी न किसी मामले में आपको फसा ही दिया जाएंगा महट आसानी से सबूत भी घर से ले आएंगे आपको अपको आपके जो है साधित भी कर देंगे पलीस प्रशाशन कानून सब साधित कर देगा कि दोशी आप ही हैं। जो भी चीजे लाकर रखेंगे, चाहे चर्स, चाहे स्माक, चाहे हथियार, कुछ भी, कुछ भी लाकर रख सकते हैं, कुछ भी, बहुत चीजें हैंड के पास, सब कर सकते हैं, और आपको जेग भीच सकते हैं, अब आप जेल जाने से नहीं डरतें, आप राजनीती छोड़कर ना जेल जाने से डरेंगे ना आवाज उठाने से रुकेंगे ना भाजपा में जाएंगे लेकिन आवाज उठाते रहेंगे बीना किसी डर के तो आपको मेरी आवाज को मेरी इस बात को अगर सही लगे तो आगे ले जाएए शुबरात्री सभी पिता को सभी भाईयों को कहोंगी आपकी वहनों के लिए शुप काम नाय देती हो कि आपकी वहन, आपकी पेटी के साथ वो नहो जो उन्नाव की पेडिता के साथ हुआ वो नहो जो शेजानपुर्ग के चिन मैंनंत किस्क में हुआ है आसा राम अंदर है, राम रहीम अंदर है और असली हिंदू को मैं कहोंगी असली हिंदू है आप हिंदू धर्म की आड में भगवा धारन करके चाहे वो राम रहीम हो चाहे वो आसा राम हो चाहे वो चिन मैंनंद हो और चाहे वो आपके ये निता हो बदनाम कर रहा हैं आपके धर्म को, हमारे धर्म को, ठुकिए इनके मूपर, अंत तक कोशिश करिए कि इन्हें सजाएं मिलें, इसलिए मिलें तक भी हिंदो धर्म के उपर, इस देश के कानून के उपर, इस देश के उपर, लोगों का भरोसा और यकीन बना रहे, मेरी शुक् आप इस वीडियो को जरूर शेयर करेंगे, कि शायद, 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 कहीं कोई बीटी आज भी खामोश हो, और चिनमया नंद वाले केस के बाद डर गई हो, कि सबूत भी हो, तो बोलना मात, आरोपी नहीं, बलातकार का आरोपी नहीं, तुम जेल जाओगी, और द्रोप कर देंगे, उन्हें आपकी पीटा की तरह कोशिश करेंगे, शुब कामनाई, आप सभी को, जय हिंद, जय भारत.